असलालेकूम वीवर्स कैसे आप सब उमीद करती हूँ खेरियत से होंगे आज हम चिकन बाव बंस बना कर तयार करेंगे और ये बंस किस तरब से बनाये जाता है आज मैं आपको वो दिखाऊंगी और इसके अलावा इस बंस को हम और किस किस चीज़ के साथ सर्फ कर सकते हैं ये भी हम देखेंगे तो सबसे पहले हम इस्ट तयार कर लेते हैं आटा लगाने के लिए तो यहाँ पर मैंने एक गिलास कुनकुना पानी ले हूँ इसमें हम एक चमच शक्कर डालेंगे और यहाँ पर मैं ये ड्राइ इस्ट डाल रही हूँ इन सब को हम मिक्स करेंगे और हम पाच मिनट के लिए इसे साइड में रख देंगे तब तक हमारा इस्ट अच्छे से फर्मेट हो जाएंगा तो अब यहाँ पर हमने ये आधा किलो मैदा ले लिए हैं और इसे अच्छे से चान लिए हैं अब इसमें हम यहाँ पर दो चमच मिल्क पाउडर डाल रहे हैं सुखा दूद पाउडर इससे हमारे बंस बहुती सॉफ्ट और अच्छे से बन कर तयार होंगे टेस्ट के हिसाब से नमक डाल दीजिए और एक चमच हम इसमें आउइल डाल लेंगे यह देखिए पांच मिनट हो गए हैं और हमारा इस्ट का पानी भी अच्छे से तयार हो गया है अब हम सबसे पहले आटे को आउइल को अच्छे से मिक्स कर लेंगे दूद पौडर यह सब अच्छे से मिक्स हो जाएंगा इसके बाद हम इसमें यह इस्ट वाला पानी थोड़ा थोड़ा डाल कर इसे अच्छे से गुन लेंगे हमें आटे अच्छा सॉफ्ट गुनना है अपने नौर्मल आटे से अच्छा सॉफ्ट हम आटा गुन देंगे चाय तो आप इसे दूद से भी गुन सकते हैं आटे को हम अच्छा पांच मिनट तक गुन देंगे और उसके बाद हम इसे बॉल में डाल देंगे और उसके बाद हम इसे गरम स्पेस में रखेंगे किचन टावेल से हम इसे ढख देंगे ताके हमारा आटा अच्छे से रेस्ट हो जाए एक घंटे के लिए हम इसे साइड में रख देते हैं तब तक हम चिल्ली ओईल बना लेते हैं चिल्ली ऑईल बनाने के लिए कश्मीरी लाल मिर चिली हूं सिर्फ कलर के लिए नमक है आधा चमच चिल्ली फिलेक्स है एक चमच ये पिसह हुआ गरम मसाला है एक चमच और यहां पर हमने वाइट तिल लिये हैं एक चमच आप पिसह हँआ इसलिए बहुत कम कॉंटेटी में बना रहे हैं इसलिए मैंने यहां पर 2 बड़े खाने के चमच ऑईले ली हूं पैन में अब इसके अंदर हमने जीरह डाल दिये हैं और जीरह के बाद हम इसमें चॉप लसन डाल देंगे ये 20-25 लस्टन की कलिया है जिसे हमने बारी चौप कर लिये हैं इसे हम अच्छा गोल्डन होने देंगे और आपको पिसा हुआ गरम मसाला नहीं डालना है तो यहाँ पर आप साबित गरम मसाला डाल सकते हैं बट साबित मसाला अच्छे से गोल्डन होने के बाद आपको इसमें से फिर निकालना पड़ेगा इसलिए फिर मैं पिसा हुआ गरम मसाला ही डालती हूं ताके टाइम भी बच जाए और फिर वो निकालना भी ना पड़े यह देखिए लसन गोल्डन हो गया है अब यहां पर हमने तिल डाल दिये और चिली फिलेक्स हमारा और यहा जरूर बनाना इसलिए के बंस का टेस्ट इससे बहुत ही अच्छा आता है अब हम चिकन की फिलिंग तयार कर लेते हैं तो यह यहां पर मैंने चिकन ली हूं यह 200 गिराम जिसे हमने इस तरह लंबाई में कट कर लिये हैं और यह 200 गिराम हमने आलू लिये हैं इससे छील कर हम अपना डाले वैसे बच्चों को बंस बहुत पसंद आते हैं और आलू उनका फेवरेट होता है इसलिए में यह डाल रही हूं चिकन मेरी नेशन के लिए हमने कुछ मसाले लिये हैं इतिक का मसाला है और यह भुना हुआ जीरा है चिल्ली फ्लैक्स है थोड़ा सा लाल और अच्छा साम मिक्स करेंगे पहले दिए चिकन बोलनेश हैं और इसे आप अपने पसंद के हसाब से कट कर सकते हैं चाहे तो लंबाई में काटे या आप इसे बड़े सीच भी मना सकते हैं हम यह देखे हैं मैं इसे अक्छा से मिक्स कर रही हूं और इसके बार फिर ज़् यह तीन बड़े चमच है कॉन फुलावर की कोटिंग कर देंगे हम इसमें अच्छे से हम इसमें पानी का यूज बिल्कुल नहीं करेंगे यह इसी में अच्छे से कोट हो जाएगा तो यह देखिए हमारा मेरी नेशन अच्छे से तैयार हो गया है इसे अब हम साइड में रख पीश देखिए छिपान के पीश और आलू के पीश डाल देगे स्ट्री थोड़ी कॉन्टिटी मिरे nights longer का तैके हमारा थेमपरियतिः और यह और यह जांप और यह पहुझे मीले अच्छे से पराइग हो सकते इसलिए हम्हारा ज़्याधा कान ढृन कुंटिटी में नहीं ड नहीं पकाना है बलके पूरा ही कुप करना है है चिकन को इसमें इसलिए बिल्कुल हम इसे अच्छे से चलाते होगे पकाते रहेंगे तीन से चार मिनट में हमारा चिकन अच्छे से फराय हो जाएंगा यह देखे हमारा चिकन अच्छे से फ्राय हो गया है इसी तरह हम सभी चिकन को फ्राय कर लेंगे इस बंस में हम चिकन की स्टैफिंग लगा रहे हैं आप अपनी पसंद के हिसाब से वीजी टेबल वड़ा जिस चीज के बीचा है बहुत अच्छे लगते हैं तो यह देखे हमारा आलो और चिकन कितने अच्छे से हमने फ्राय कर लिए हैं अब हम इसे साइड में रखते हैं और अब हम आठा चेक कर लेते हैं किस तरह से हमारा आठा तयार हुआ है तो माशालला से देखिए कितना अच्छे से हमारा आठा बनकर रेडी हुआ है अब हम इसमें जितना भी ऐर भरा है उसे निकाल देंगे और 5-6 मिनट इसकी अच्छे से मालिश कर लेंगे मसल मसल कर इसे और हम बराबर से तयार करेंगे आठे का बन्स के लिए यही है कि हम आठा बहुत अच्छे से तयार करें तो हमारे बन्स भी बहुती सौफ्ट और नरम और जालीदार बनकर तयार होते हैं तो आठे का मैंने पूरा उसमें से आयर निकाल ली हूँ और इसे अच्छे से हमने मालिश कर लिए हैं अब यहां पर मैंने उसमें से थोड़ा सा आठे का एक पेड़ा ली हूँ इसे हम बेल लेते हैं देख सकते हैं आठा हमारा कितना अच्छा सौफ्ट हुआ है एक घंटे का हमने इसे रेस्ट दिये थे अब इस तरह के एक बड़े हम कटर से या जो भी चीज़ आपके पास है और जो साइज आपको चाहिए उसके हिसाब से हम इसे कट करेंगे तो मैं यहां पर इस साइज का काट रही हूँ आपको इससे बड़ा बनाना है छोटा बनाना है आपको को इस पास जो साइज अवेलेबल है आप उससे कट कर लिए है तो यह देखे हमनी इसे कट कर लिए है और इसकी ठिकनेस देख सकते हैं भी लेम determines हैं या जाद अजय हमने इसे जाड़ा रखे हैं आप इसे चोटा छोटा एक लोई बना कर भी बेल सकते हैं बट उसमें टाइम बहुत जाता है इसलिए मैं इसे इस तरह से कट करके बनाती हूँ यहाँ पर आप बटर घी ऑईल अपने हिसाफ से जो पसंदे वो लगा लीजिए मैं यहाँ पर घी लगाई हूँ इसके उपर थोड़ा सा हमने सूखा आटा इस पर छिड़त दिये हैं और अब हम इसे इस तरह आदे में फोल्ड कर लेंगे और अपने सामने की तरफ से हम इसे हलका सा प्रेस करेंगे ये देखे हमें अपने सामने की साइड में हलका प्रेस करना है पूरा नहीं करना है ये इसलिए कि इसके अंदर से अच्छी से एक जगह बन जाए और हमने जो चिकन वाली फिलिंग तयार किये हैं वो इसके अंदर से अच्छे से आ जाए तो ये देखे सबी बंस को हमने इसी तरह से बना लिए और अब 30 मिनट के लिए हम इसे रेष्ट देने के लिए रख देख कर घरम जगर पर दख कर रखेंगे तो ये जल्दी से रेष्ट हो जाएगे देखे 30 मिनट बार हमारे बंस अच्छे से फूल गए हैं रेस्ट हो गए हैं अब यहां पर आप इसे स्टीमर में भी स्टीम कर सकते हों बट मैहां एक बड़े से पतेलें पानी डाली हूं नीचे खमने कटोरी रख दिये हैं सपोर्ट के लिए बड़ी पिलेट रखे हैं और बड़ा बरतन लिए तो हमारे जादा बंस इस्टीम होंगे इसलिए मैने इस तरह का बरतन ली हूं अब कॉइल पेपर से मैं इसे अच्छे से कवर कर रही हूं ताके भाप इसकी बाहर ना आए और यह अच्छे से इस्टीम हो जाए हमें पंदरा मीनट के लिए इसे इस्ट तरह से फिर हमारे बंस बहुत ही अच्छे सॉफ्ट बनका तयार होंगे पंदरा मिनाट बाद हम इसे चेक कर लेते हैं यह देखिए माशाला से कितने अच्छे हमारे बंस बनकर तयार हुए हैं और सब कितने अच्छे फोल गए हैं और यह सौफ्ट भी देखिए कितने बने हैं बिल्कुल इसका एकदम वजन भी बहुत हलका हो गया है और बहुती नरम नरम हमारे ये बंस बन कर तयार हुए हैं तो अब हम इन सबी बंस को निकाल लेते हैं और अब हम दूसरा बैच भी इसी तरह से स्टेम कर लेंगे देखिए हमने सबी बंस को निकाल लिये हैं मैं आपको दिखाती हूँ कितने जाली दार और सौफ्ट बन कर तयार हुए हैं और कितना अच्छा सा इसका कलर भी आया है देखिए कितने अच्छे से जाली बनी है इसमें और खाने में तो क्या ही बताऊं बहुती मज़ेदार बंस हमारे ये तयार हुए हैं अब चलिए हम इसमें स्टैफिंग लगा देते हैं सभी में हम स्टैफिंग अच्छे से भर देंगे तो सबसे पहले हम इसमें चिल्ली ओइल लगाएंगे चिल्ली ओईल भी इतना टेस्टी बन का तयार हुआ है ना आप इसे जरूर बनाना जब आप ये बंस बनाएं आज़ चिकन के बंस बना रहे हैं तो चिली ओयल जरूर बनाना और आपको वीजीटेबल या वड़े के साथ बनाना है तो आप ग्रीन चटनी, टुमाटर, केचप उसके साथ भी से सर्फ कर सकते हो बड़ चिकन के साथ तो ये चिली ओयल बहुत ही टेस्टी लगता है तो आप देखे हम इसके अंदर जितनी स्टैफिंग आईगे हम वो सब भर देंगे इसमें वैसे ये दिखने को बहुत छोटे होते हैं बंद मैर इसमें अच्छी खासी स्टैफिंग जाती है तो ये रिखे हमने इसमें चिकन भी डाल दिये हैं और हमने इसमें आलू भी डाल दिये हैं आलू अगर बड़ों को ना पसंद आए तो आप उसमें सिर्फ चिकन डाले आप अपने टेस्ट के हिसाब से पसंद के हिसाब से इसमें स्टैफिंग कर सकते हैं अब यहां पर मैंने यह दही डाल दी हूँ, यह दही बहुत क्रीमी दही है, खटे वाला नहीं है, घर का बनाया हुआ मिठा दही है। एक ग्रीन मिर्च तपक्नियातoter हैं। यह लुद्धा त्यार हो गया है। शब्त हमयरे बर्फाने कोद पूमेरे को इसलेन और और लेूदियू केयाओं। viene, आपने आठा थो शबरें कोड़ें। और इसके अंदर जो हमने फिलिंग तयार किये वो भी चिकन और आलू मिलाकर आदा किलो के खरीब थी तो इस तरह हमारा ये अच्छे से बंस बनकर तयार हुए हैं आलू बिल्कुल ऑफ्शिनल है चाहे तो ना डाले फिर आपको पूरा 500 गिराम चिकन लेना होगा इतने बंस बनाने के लिए इसमें भी हम अच्छे से फिलिंग डाल देते हैं और ये देखिए हमारे कितने अच्छे से चिकन बाव बंस बनकर तयार हुए हैं आप भी इसे जरूर ट्राय करना खाने में तो इतने लजीज है बहुत ही ज़ादा टेस्टी है और बड़े और बच्चों को सब को बहुत ही पसंद आते हैं आटा जादा सौफ्ट ना लगाए ना जादा हाड लगाए अच्छे से आटे की मालिश करें 15-20 मिनट आटे का जो टाइमिंग है बराबर से उसे रेस्ट करना है और उसके बाद फिर स्टीम करना है और बहुत अच्छे तरह से हमारे बाव बंस बनकर तयार होते हैं बस यह एक साथ ही इस्की ट्रिक्स हैं इसकी की जो स्टेफिंग है वह आप अपनी पसंद अपनी टेस्टी के हिसाब से कर सकते हों विजी टेबल डाले या फिर आपको जो भी वड़ा पसंद और पपसंद को बहुत जो भी टेस्टी यह सब के साथ आपको अर आप इसे घृन जाए खेदा बावबंस तयारें तो आपको मेरी ये रेसिपी कैसे लगी मुझे कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताना रेसिपी पसंद आए तो लाइक कर दीजिए शेयर कीजिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए फिर मिलती हूँ एक नई रेसिपी के साथ तब तक अपना ख्यार रखें दौाओं में याद रखें अल्ला हाव